सुप्रेय जी आपने नफरती चिंटू जितनी बार इस्तमाल किया था मैं जान रहा था किस परिपेक्ष में आपने किया है आपका ट्वीटी में दिखाऊंगा उनका ट्वीटी में दिखाऊंगा उसके जवाब में इनों ने भी एक शब्द का इस्तमाल किया बोली अब आपने समय में बोल लीजेगा मुझे लगता है कि यहाँ पर बैठ कर मैं किसी भी व्यक्ति को जूट नहीं बोलने दूँगी उठाइए गूगल और करिये जितेंद्र प्रसाद जी सोनिया जी के पुलिटिकल सेक्रेटरी बने थे उनके लड़के को हम लोगों ने सांसत का चुनाव लड़ाया वो जीते और वन अफ दे यंगेस्ट मिनिस्टर्स हमारी सरकार में थे उसके बाद उनकी मती भ्रहम हो गई और बीजेपी चले गए वो छोड़ दीजे मुद्दा वो नहीं है मुद्दा यह है कि इनके हाँ देश में गरीबी देश में महिलाओं के साथ जो हो रहा है वो इनको नजर नहीं आएगा इनको एक पांच साल की बच्ची एक छोटी सी पांच साल की बच्ची के कपड़े से पहचान कर उसकी फोटो लगा कर नफरती चिंटू इनके उसके बारे में लिखेंगे अरे अगर इतना ही आपको शौक है भारत जोडो यात्रा से जुडने का तो आईए डबल नाइन टिपल नाइन एट जीरो टू डबल जीरो पे मिस्ट कॉल दे दीजे और भारत जोडो यात्रा.in से आईए जॉइन करिए मुझे तो लगता है भारती है जनता पार्टी के हर उस व्यक्ति का जो लोगों को कपड़े से जो लोगों को बोली से जो लोगों को देख कर पहचानता है उसको भारत का भ्रमण करना चाहिए भारत देखी आप आकर और अंत में मैं एक बात और कहना चाहती हूँ और वो बात कहनी जरूरी है लाल कृष्ण अडवानी जी मुर्ली मन ओहर जोशी जी अरुन शोरी जी यश्वंत सिनह जी शक्त्रुगन सिनह जी इन सब लोगों को तो 75 साल होते ही मोदी जी ने मेंटल कोमा घोशित करके मारक दरशक मंडल में डाल दिया लेकिन अभी गडकरी जी और शिवराज सिंग चोहान को दोद की मक्खी की तरे निकाल दिया पार्लिमेंटरी बोड से और ले आई यदूरप्पा जी को जिनको करप्शन के कारण हटाया था यदूरप्पा जी कौन सी गंगा में गोता लगाकर सर्व से दाग धब्बे धोकर आ गए भाईया पार्लिमेंटरी बोड में गडकरी जी को क्या सच बोलने की सजा मिली और मैं फिर से वो तमाम तस्वीरें दिखाना चाहती हूँ जो इस देश का असली स्वरूप है वो तमाम तस्वीरें सुप्रया जी मैं जरा इसका कॉंटेक्स क्लियर कर दूँ क्योंकि दर्शाथ बेखर सोच रहूंगे कि आप कौशी तस्वीरें दिखा रही है वो तमाम तस्वीरें मुस्लिम बच्ची का हाथ पकड़ा है मुस्लिम बच्ची उनके साथ है बच्ची आप देखें तो उसने हिजाब पहना हुआ है और वो कवर्ड है बिल्कुल कवर्ड लिबास में है तो इसको आधार बनाकर उन्होंने तुष्टी करण का आरोप लगाया था अब मैं जो जवाब दिया सुप्रिया जी ने तो वो जवाब भी आपको बता देना चाहिए सुप्रिया जी ने लिखा दा संबित जी का नाम लेकर कि तुम से ज़ादा घटिया और गिराववा व्यक्ति मैंने अपने जीवन में नहीं देखा एक छोटी सी बच्ची को भी नहीं बक्षा यात्रा में अपार जनसमूत देखकर बॉकलाना एक बात है पर नफरत में इस तरह अंधा हुना यू आर दपिट संबित स्वराज यह आपने लिखा संबित पात्रा के लिए उन्होंने अपने इस ट्वीट में ठीक है उन्होंने तुष्टी करन का आरोब लगाया यह बात भी ठीक है यह बात उन्होंने कही होगी लड़की बच्ची का लिबास देखकर के लेकिन आपने जिस भाषा में सुप्रिया जी जवाब दिया क्या वो ठीक था? मुझे उससे बत्तर भाषा में जवाब देना चाहिए था एक पात मैं मा हूँ और एक पात साल की बच्ची को आप जब सिंगल आउट करते हैं उसके कपड़े के लिए इससे ज़ादा घटिया सोच का दूसरा कोई आदमी नहीं हो सकता है निकरिष्ट सोच है ये नफरती सोच है लेकिन उस नफरती सोच का भी तो परदाफाश होना चाहिए उस नफरती सोच को सेकड़ो फोटो में से वो एक ही फोटो क्यों नजर आई क्यों नहीं ये बुड़ी मा नजर आई जिसने अपने हाथों से चटाई बुनकर राहुल गांधी को दी और उनसे मिलकर फपक कर रो पड़ी अपनी दूरदशा बताते हुए मुझे बताईए वो नफरती चिंटू मुझे और खराब लिखना चाहिए था और इसलिए लिखना चाहिए था क्योंकि ये नफरती चिंटू 2008 में टोपी पहन के मजार पे गया था दिल्ली में 2008 में तब हेट्रेड तब नफरत इतनी घुली नहीं थी एक मिनट आपने मुझे सवाल पूछा है सुनिए अब ये नफरती चिंटू और ये इनके आका है ये हिंदुस्तान में किसी को गले नहीं लगाते हैं लेकिन गल्फ के लीडर से तो ऐसी गल्बईया करते हैं कि पिछले जनम के भाई मिल गए हो ये मोदी जी हैं ये इनके आका हैं गल्फ में खूब गले लगते हैं हिंदुस्तान के किसी व्यक्ति को गले नहीं लगाएंगे इनके फॉलोवर्स इनके प्रवक्ता हिंदुस्तान में पाथ साल की एक बच्ची को सिंगल आउट करते हैं और मैं बता दू मुझे गुस्सा क्यों आई मुझे गुस्सा इसलिए आई क्योंकि वो बच्ची के लिए भी खत्रा साबित हो सकता है इन्होंने सिंगल आउट किया है लोग उसको हरास कर रहे हैं की ट्वीट्स के नीचे एक छोटी सी पाथ साल की बच्ची को हरास करने की इजासत हिंदुस्तान नहीं दे सकता है वो हिंदुस्तान नहीं दे सकता जहां पर यत्र नारियस्तू पूजयनते रमनते तत्र देवता की प्रद्वती हम पॉलो करते हैं क्या बात करता है या आदमी यह नफरती नहीं बॉखला गया है आप चूंकि वो वेक्ति यहां नहीं है तो आपकी बात का जबाब वहीं देते हैं लेकिन मुझे नहीं मालूम प्रेम शुकला जी को यह प्रकरन पता है कि नहीं पता है अरे यही दे यहां है ना लेकिन इनका ट्वीट नहीं है ना तो मैं उनसे पहले यह पूछूं इनको यह प्रकरन मालूम है या नहीं मालूम है इंडिया टीवी हर वक्ट हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी निउस गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर